मीट मसाले से बन रहा मिड़े मील का खाना रसोई घर में मिले मीट मसाले के पैकेट चनद पैसों की लालश में मासू मच्चों के जीवन और स्वास के साथ कर रहे हैं खिलवार हाड मसालों से बनता है मीट मसाला ग्रामीडों ने लगाया आरोप वीडियो बना कर किया वाइरल बी ऐसे ने मामले में ततकाल जांच कर कारवाही के दिये आदेश उमर्दा छेतर के प्रात्मिक विद्ध्याले पट्टी का मामला आप जूठबोले है आप इसम कुछ नहीं कों से मसाले हैं जाद ही बच्चों के लिए मीट मसाला या ऑद बच्चों पुलाइब बच्चों के लिए मीट मसाला मेडम जी दिन दिन वर बाताइं करते हैं बच्चान पड़ा उतिने सलेंडर हुना आई है देखाओ आप यहां का खाना बनाती हैं मेटे मिल नहीं दाल नहीं थी और कुछ नहीं था कितने दिन्दे खाना नहीं बनना है का आए दिखाओ अडरस होई में नहीं दाल ले यह उर सावान दिखाबगा यह रखा बस यह अत्ली मिच्चा प्यास से हुए आटा कहां रखा ग्यों चाबल कहां है का रख के खाना यहां बनता वापें चाबल रखें तो महारी तंगान मिले तो तुम काट देती हैं और उसके मतलब जब रुआसन यह तो क्यों नहीं बताती हो तुम्हें आप प्रदान नदान को अब अब्लेप्या अए जहनव तुम किया नामरहा कितने जिन से नहीं बन leg कि इस ऐस कि क्या बन टार 1 2 2 3 3 3 3 2 2 2 2 1 2 砂र 17 1 2 3 3 2 4 कर दो तो तो मैंने स्कूल नाम लिको है मैडम जी जो आपके साथ में जो टीचर है वो किसे लिए नहीं आए आज रेजिस्टर कहा है रेजिस्टर रेजिस्टर दिखाओ आप नहीं रेजिस्टर कहा है जो मतलब जिसके आजरी मेंटिनेज होती है बेली बेली वो हो कहा है नहीं जो आप मतलब स्कूल का कोई व्यक्त कोई कागज कारवाई करनी है तो वो घर ले जाएंगे आप रेजिस्टर दिखाए कहा है कि लिए कि लिए कि लेकर के उसमें जाजरी हैं चड़ी के अब सामने होते तो कूछ से हमें तो जानकारी है नहीं है उनको फोन करो क्यों रेजिटर लेगे वहां फोन नहीं उड़ा रहे राधान भी बेच लिया साथ पैकेट उन्होंने छे पैकेट बेचा यहां वह बता अब आए का अब रहे इस्टर भी नहीं है अब आपका बच्चा पड़ता है मतलब डेली आते हैं वो फीटर की नहीं आते हैं अब आत कैसी करते हैं आपका क्या ना है आपका क्या ना है वो असब्द बोलते हैं कहते मेरा क्या क्या कर लोगे मतलब इस बच्चों के बावेश के साथ यह खड़ोला किसका पड़ा है कनोज से अपडेट मीडिया के लिए येस्टर पार्टी की रिपोर्ट वीडियो आपको अच्छी लेगी हो तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें हमारे वीडियो को शेयर करना बिलकुल भी न भूलें मैं आप से मिलती हूँ अगले वीडियो में तो तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और खुश रहिए धन्यवाद